तो बॉलीवुड के गलियारों से निकल के आई है एक ऐसी खबर जिसको सुनने के बाद किंग खान के दीवाने बॉलीवुड के चॉकलेटी बॉय यानी कि रणबीर कपूर को कह रहे हैं ये बात कि बबुआ, किंग खान के नाम से अपनी फिल्मी दुकान चमकाना चाहते हो मेरी जान। तो दोस्तों, क्या है ये रिपोर्ट, चलिए मैं आपको बताता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों, ये बात तो आप लोग जानते हो कि इन दिनों बॉलीवुड के रोमांस के असली बादशाह यानी कि किंग खान शाहरुख खान अपनी आने वाली मच अवेटेड फिल्म यानी कि पठान के माध्यम से बॉक्स ऑफिस पर एक ऐसा भूचाल, एक ऐसा तूफान, एक ऐसा जलजला, एक ऐसा भूकंप लेकर आने वाले हैं जिसकी आहट से अभी पूरा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सहम गया है इस बात को लेकर कि भाई जब ये भूचाल, जब ये सुनामी, जब ये तूफान, जब ये भूकंप सिनेमा घरों में रिलीज होगा तो भाई उस दिन सिनेमा घरों का माहौल कैसा होगा। तो भाई उस दिन का माहौल जैसा भी हो, लेकिन भैया अभी से इस भूचाल, इस तूफान, इस भूकंप, इस सुनामी का फायदा बॉलीवुड का हर एक कलाकार उठाना चाहता है। और भाई इन सभी कलाकारों में से एक कलाकार हैं बॉलीवुड के चॉकलेटी बॉय, जो कि इन दिनों अपनी आने वाली दो फिल्मों को लेकर काफ़ी चर्चाओं में है। एक फिल्म का नाम है एनिमल, जिसको लेकर ये जानकारी हम लोग के सामने आई है कि ये फिल्म भैया अगस्त के महीने में 11 तारीख को रिलीज होगी। उसके साथ उनकी एक और एक फिल्म इस फिल्म से पहले ही सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है, जिसका नाम है तू झूठी मैं मक्कार, जिसे डायरेक्ट किया है बॉलीवुड के जाने माने डायरेक्टरों में से एक यानी कि लव रंजन ने। और भाई इस फिल्म में चॉकलेटी बॉय के अपोजिट नजर आने वाली हैं श्रद्धा कपूर। तो भाई इन दोनों की ये फिल्म सिनेमा घरों में आने वाली है। इस फिल्म का छोटा मोटा ग्लिम्स भी जारी किया जा चुका है, इस फिल्म का मोशन पोस्टर भी जारी किया जा चुका है, इस फिल्म का ऑफिशियल टाइटल भी हम लोगों के सामने आ चुका है। लेकिन इस फिल्म का ट्रेलर कब आएगा? तो भाई इस फिल्म के ट्रेलर को लाने के लिए एक नया प्लानिंग इस फिल्म के मेकरों ने तैयार कर लिया है, जिसको सुनने के बाद ही ये बात कही जा रही है कि भाई किंग खान के भरोसे अपनी फिल्म को लेकर आओगे क्या सिनेमा घर में चॉकलेटी बॉय, यानी कि भैया तू झूठी मैं मक्कार का ट्रेलर भैया इसी महीने की 25 तारीख को रिलीज की जाने वाली है। भाई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं, पहले सिनेमा घरों में, यानी कि भैया पठान के साथ तू झूठी मैं मक्कार का ट्रेलर अटैच करके रणबीर कपूर और इस फिल्म के डायरेक्टर यानी कि लव रंजन सिनेमा घरों में लाना चाहते हैं, क्योंकि भैया ये दोनों ये बात अच्छी तरीके से जानते हैं कि भाई इस बार जब पठान सिनेमा घरों में आएगा तो इस फिल्म को देखने के लिए हुजूम सिनेमा घरों की तरफ जाएगा। तो भैया उस हुजूम का ध्यान अपनी इस फिल्म के लिए भी थोड़ा सा आकर्षित करना चाहते हैं चॉकलेटी बॉय।
तो दोस्तों, आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि भाई अगर चॉकलेटी बॉय ने अपने इस फ़िल्म के लिए ये स्ट्रैटेजी बनाया है तो इस स्ट्रैटेजी का कुछ बेनिफिट उनको मिलेगा क्या? अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा।